बुद्धनगर में आयुर्वेच चिके सक्ट डॉक्टर प्रद्ना मिश्राम इनका क्लिनिक है। निलंबित करना चाहिए। जानते उन्हें से कि क्या पूरा मामला है, क्या पूरा मैटर हुआ था। यह जो आपके OPD के बाहर एक नोटिस लगाया गया है मनपाद्वारा, यह आपकी OPD बंद रखना चाहिए। तो क्यों यह मतलब मनपाद्वारा नोटिस लगाया गया है, क्या है, क्या हुआ था। यह मनपाद्वारा नोटिस लगाया हुआ है, मनपा के कल चार अधिकारी आकर गया है, उन्होंने गालिया देते हुए, यानि काफे बेकार लाइंगवेज में हमसे बात किये, और सारे पेशन्ट है उस वक्त उन्होंने बिल्कुल चुटकी बजाते हुए, गालिया देते ह इस तरह बाते की चाहती है, वो भी मनपा के अधिकारियों से, अब लुकुल चल तू निकल यहां से इस टाइप के उनकी बाते हुई है, और उसके बाद हम लोगों नहीं कहा कि आप क्लिनिक बंद कर दीजे करके, और हमने फिर उसी हिसाब से बूर्ड लगा दिया है, कि ए आहत होकर खुद रद्निया मैडम जो है डॉक्टर इन्होंने अपने ओपीडी के बाहर एक नोटिस लगा दिया है, कि मनपा द्वारा ओपीडी बंद रखने को कहा गया है, तो जिस तरह से मनपा करमचारियों ने यहां आकर हंगामा किया है, यह तो बहुत ही आपती जनक ह आपकी क्या मांग है, जिस तरह से मतलब आपकी आहां आकर इस तरह का हंगामा हुआ है, आपकी कुछ मांग है कि किस तरह मतलब यह बिहेवियर जो आपके साथ हुआ है, कल किसी के भी साथ हो सकता है, आप एक डॉक्टर हो और आज जो शुरूवात है, जो कुरणा की संकट की घड़ी है इसमें डॉक्टर सी है जो पेशेंट को पेशेंट को एक मतलब मसीहा के रूप में दिखाई दे रहा है तो आप क्या बताना मतलब आपने कुछ मांग की है इन करमचारियों के खिलाप दिखिए जब हम सबेरे से 10 बजे से रात के 11 बजे तक के कवर कर रहे हैं एम्बुलन्स की एम्बुलन्स आ रही है वहां से पेशेंट ठीक होते जा रहे है यह पेशेंट का खुद का अपना उपिन देन है और आप पेशेंट से जरूर पूछ सकते कि यह बाहर पेशेंट की प्लाइन लगी हुई है इसमें हम लोगों का एक ही रिक्वेस्ट है कि जब मैं इतनी महनत से काम कर रहे हूँ अपने देश के लिए अपने देश की पैती के लिए तो हम भारतिय उसका हमें गर्व होना चाहिए कि जहां दुनिया में आंसर नहीं है वहां अगर आईरवेद इसमें बात करें तो हम तो पूरी तरह से तूट जाएंगे ना उस करन हम चाहते है कि उन चारों का तब जाकर कुरו किसंक्रत की घड़ी में जो है एक मसीहा के रूप में है और इस तरह की बत्तमीजी अगर मनपा की कर्मे चारी करते है यह तो कतरी गवारा नहीं है जैसे की डोक्टर ने मांग की है कि उन्हें बर्खास करना चाहिए कि निलमबित